ओम स्री गनेशिया नमाद वुस्तो ओम गनपती समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात कने बाले 5 अगस्त गुरुवार आज के करकरासी के देनिकरासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको साफधान रहना होगा और साथ ही इनका बिजनेश और वेवसाय कैसा रहेगा, कैरियर कैसा रहेगा, घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्पून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाई भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे शुरू करने से पेले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप लिए तो चैनल को सब्राइब करें और साथ में नोटिफिशन की बेल को भी दबाएं जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं मेहत्पून वीडियो पहुंच सके तो चलिए दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती सुब रहेगा विवसाय में आपके द्वारा लिए गए नेरों से आपको तरक्पी मिलने के योग बन रहे हैं लेकिन दोस्तों अपने बड़ों की सला मस्वरा लेकर ही आगे बड़े अन्यता जल्द बाजी में नुकसान भी उठाना पड़ सकता है विवसाय और नौकरी में परिवर्तन के लिए यह समय अनुकूल नहीं होगा काफी समय से लंबित अधूर पड़ी कारिये पूर होंगे विदेश में विवसाय संबंदी कारियों में आपको सफलता मिलेगी आपका आर्तिक पक्ष मजबूत रहेगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके लिए क्या नेगिटिव रहने वाला है आर्तिक लेंदेन के कारियों में साफधानी बरते अन्यता हानी हो सकती है जरूरी कागज जाच परक करी किसी कारिये को पूर्ण अंजाम दें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपका विवशाई और केरियर कैसा रहेगा दोस्तो आज का दिन विवशाई कारियों को विश्तार देगा विवशाई में तेजी आएगी नई विवशाई गतिविदियां आपके लिए उत्तम रहेंगी कोई नया विफशा या कारिया करने के लिए अभी समय उत्तम नहीं होगा यह समय नोकरी पेसा जातकों को केरियर में टरक्टी देगा नोकरी में परिवरतन के लिए अच्छा समय नहीं है व्यापार समंदी यात्राएं आपकी सफल रहेंगी और चला-चल समपत्ती से कुछ लाब के योग बन रहे है दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपका घर परिवार कैसा रहेगा संतान पक्ष को लेकर चिंताएं खतम हो जाएंगी संतान पक्ष के विवा में आ रहे ही दिक्कते और बादाई भी समापत होंगी घर परिवार में हर सो उल्लास का वातावन रहेगा किसी आयोजन की तेहारी में वियस्दा बनी रहेगी किसी मुख्यकारिय की जिम्मेदारी आप भाई मेहन को सौब देंगे जो आपके लिए लाबदाई रहेगी स्वास्त के चिंताएं समात होंगी धरम करम के मामलों में बढ़ चड़ कर हिस्सा लेंगे समय समय पर माता पिता का सिर्वाद भी आपको और अधिक सफलता दिराएगा जीवन साती के दुआरा कोई लाब की संभावना बनी हुई है दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ कैसे रहेगी दामपत जीवन काफी खुसाल रहेगा पती पतनी के संभन्दों में मधूरता बनी रहेगी रिस्तों में मजबूती आएगी प्रेम संभन्दों में मधूरता आएगी प्रेम विवा का निर्ने सफलत साबित होगा ससुराल पक्ट से रिस्ते मजबूत होगी और कोई आपको लाब भी पराप्त हो सकता है दोस्तो आप बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है आज स्वास्तामंदी समझ साए या सभी चिंतायां आपकी दूर हो जाएंगी सेहत के मामलों में कुछ सुधार होगा और अधिक स्वस्त रहनी के लिए आप नियमित योग करें व्यायाम करें, प्रायाम करें और स्वस्त रहें दोस्तो आज आप ये उपाय वश्य करें भगवान स्री हरी विश्णू जी को नारियल और स्री खंड का भोग लगाएं और साथ ही प्रसाद भी बाटें और प्रसाद स्वें भी ग्रहन करें और इसके साथ 108 बार इस मंतर का जाप करें ओम नमो भगवति वासुदेवाई दोस्तो इससे आपकी सभी मनों कामने सिग्रपूरी हो जाएंगी दोस्तो आपको भगवान विश्वनुजी का जिर्वात प्राप्तो कमेंट में जे विश्वनुवस से लिखें धन्यवाद दोस्तो आपका दिन सूब और मंगल में हो